Uttar Pradesh के श्रावस्ती से, जहां बारिश का कहर लगातार जारी है। आपको बता दें कि बीते चार दिनों से लगातार बारिश यहां पर हो रही है। राप्ती नदी ने इस दौरान विकराल रूप अपना लिया है। राप्ती नदी का जल स्तर काफी बढ़ गया है। लगातार बारिश होने की वजह से पिछले चार दिनों से लगातार ये बारिश हो रही है। जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, नदियां उफान पर हैं। राप्ती नदी की बात की जाए तो राप्ती नदी में भी जल स्तर काफी तेज गति से चल रहा है, ऊंचा हो गया है जल स्तर और विकराल रूप दिखाई दे रहा है। करीब बारह गांवों में ये पानी भर चुका है। राप्ती नदी का जल स्तर बढ़ने से कई जगहों से हालांकि सड़क मार्ग टूटने की भी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि गांव से पलायन करने के लिए यहां के ग्रामीण मजबूर हैं, क्योंकि उनके घरों तक ये पानी का लेवल पहुंच चुका है। उनका जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चला है। Uttar Pradesh में भी बारिश का कहर लगातार देखने को मिल रहा है। श्रावस्ती की बात की जाए तो चार दिनों से यहां पर लगातार बारिश हो रही है और ऐसे में बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त है। हालांकि बीस गांव के ग्रामीणों ने यहां से पलायन करने का मन बना लिया है। आपको बता दें कि किस तरह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो चला है, इसकी तस्वीरें भी आपके सामने हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह ये पानी भरा हुआ है। दरअसल राप्ती नदी का ये जल स्तर विकराल रूप देख सकते हैं आप, किस तरह यहाँ पर स्थिति बनी हुई है और ऐसे में यहाँ के गांव के लोग पलायन करने के लिए मजबूर हैं, क्योंकि उनके घरों में भी पानी घुस चुका है। तस्वीरें आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर स्थिति बनी हुई है। बरसात के बाद पिछले चार दिनों से यहाँ पर लगातार बारिश हो रही है। बाढ़ का ये कहर, ये तस्वीरें स्थिति को खुद ही उजागर करने के लिए काफी हैं। Uttar Pradesh में भी बारिश का कहर ये लगातार जारी है और श्रावस्ती की ये तस्वीरें हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह नदी का जलस्तर बढ़ा है। लोगों की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। बाढ़ से लगातार मुश्किलें बढ़ती हुई ही नजर आ रही हैं। सड़कों की भी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह तालाब का रूप ले चुका है यहाँ के सारे मार्ग, कई मार्गों का संपर्क भी टूट चुका है। जनजीवन काफी अस्त व्यस्त हो चुका है। बिजली, पानी, हर तरह की किल्लत और बाढ़ की क्या स्थिति है यहाँ पर वो भी आप देख सकते हैं। ये तस्वीरें आपके सामने है Uttar Pradesh के श्रावस्ती से। राप्ती नदी को देख सकते हैं आप किस तरह से विकराल रूप धारण कर चुकी है। ऐसे में ग्रामीणों का यहाँ पर रहना मुश्किल हो चुका है।
सरकार कह रही है कि यहाँ सबका साथ और सबका विकास। यहाँ किसका विकास हो रहा है? गरीब जनता यहाँ बूड़ रही है, न कोई यहाँ देखने आया विधायक, न कोई एम पी, न कोई एम एल ए, न कोई नेता।
न कोई यहाँ देखने आया, न कोई यहाँ सुनने आया। करीब पचासों गांव आगे डूब रहा है, पचासों गांव का रास्ता यहाँ बंद हो चुका है। पर साल यहाँ तमाम आदमी बूड़ गए थे, इस साल में पकड़ पकड़ हाथ इधर उधर कर रहे हैं हम लोग।
यह हमार सबके घर कटत है, कहूँ बैठे उठे ठौर नाई है, जहाँ जाओ तहाँ कहूँ ई नाई है कि कहूँ बैठ जाओ। और हमरे गांव में है कोई अधिकारी आवत नाई है।
ये हम तो मटखनवा से आए ना, अभी हमारी परेशानी आप खुद ही देखे हो। अभी नदी में मैं गिर रहा था, लेकिन ये चीज़ का कोई यार सुविधा, कोई व्यवस्था कोई कर ही नहीं रहा है, कैसे होगा?
अब बाढ़ को हम लोग क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। डे टू डे हम लोग नेपाल से और अपने बैराज से जो डिस्चार्ज है उसको देख रहे हैं और कोई भी ऐसी स्थिति आती है जहाँ पे फ्लड की स्थिति बनती है तो अलर्ट हम जारी करेंगे क्षेत्र के लोगों के लिए। हमारे जनपद में एन डी आर एफ की टीम ऑलरेडी आ चुकी है।
श्रावस्ती में इस राप्ती नदी का तांडव यहीं से शुरू होता है और अपने साथ श्रावस्ती के हजारों घर की खुशियों को बहा ले जाता है। बात की जाए जनपद श्रावस्ती के शासन प्रशासन की तो दावे तो बहुत बार की जा चुकी है, बहुत किया जा रहा है, लेकिन हकीकत में देखना देखने पर पता ये चलता है कि यहाँ लोग अपने आशियाने को अपने हाथों से उजाड़ कर और पलायन करने पर मजबूर हैं। शासन के द्वारा कोई राहत बचाव कार्य अब तक के नहीं की गई है। श्रावस्ती से Khabrain Abhi Tak से विनोद पांडे की रिपोर्ट।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए श्रावस्ती से हमारे संवाददाता विनोद पांडे फोन लाइन पर मौजूद हैं। विनोद, सरकार के सबका साथ सबका विकास के नारे झूठे ही साबित हुए हैं। तस्वीरें खुद बयां कर रही हैं कि श्रावस्ती में किस तरह बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। हालांकि लोग पलायन भी कर रहे हैं और ऐसे में लोगों के सामने यही सवाल है कि जाएं तो जाएं कहां। जी, लगता है हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा, एक बार फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको यहां बता देंगे जो तस्वीर आप देख रहे हैं वो Uttar Pradesh के श्रावस्ती से है। राप्ती नदी का तांडव आपके सामने है, कितना विकराल रूप ले चुकी है, जलस्तर बढ़ चुका है, नदियों का पानी लोगों के घरों तक पहुंच चुका है और ऐसे में अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी स्थिति बेकार हो चली है, जनजीवन अस्त व्यस्त हो चला है। ऐसे में ग्रामीणों के सामने सिर्फ यही रास्ता है, वो पलायन कर रहे हैं। स्थिति क्या है, ये तस्वीरें आपके सामने हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह लोगों का जनजीवन मुश्किलों में भरा हुआ है। पूरी तरह पानी सड़कों पर भर चुका है, तालाब का रूप ले चुका है और जनजीवन अस्त व्यस्त है। सड़क की ये भी तस्वीर आप देख सकते हैं, सड़क पूरी तरह से पानी में तब्दील हो चुकी है।
और एक बार फिर से इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विनोद पांडे फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। विनोद, सरकार का सबका साथ सबके विकास के नारे इन तस्वीरों को देखने के बाद तो बिल्कुल ही फेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि स्थिति क्या बनी हुई है बाढ़ के बाद आप खुद ही देख सकते हैं। जी
जी बिल्कुल, मैं हम बता दें आपको कि चार दिन से यहाँ लगातार हो रही श्रावस्ती में चार दिन से मूसलाधार बारिश ने यहाँ का जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है।
जी
यहाँ लोग अपने आशियाने को तोड़कर गांव से पलायन करने पर मजबूर हो गए हैं, जबकि प्रशासन के तरफ से यहाँ कोई व्यवस्था नहीं की गई है और बस बातें की जा रही है। जब अधिकारी से बात किया गया तो हाई अलर्ट की बात करते हैं कि जिले को हाई अलर्ट पर रखा गया है, लेकिन गांव में कोई मूलभूत सुविधाएं नहीं है।
जी
गांव के लोगों को खाने के लिए, दाने के लिए लाले पड़े हुए हैं। लोग सड़कों पर अपने गांव घर को छोड़ करके और अपने बीवी बच्चों के साथ बैठे हुए हैं।
जी कुछ लोगों तो आप तो बता रहे हैं जैसे कि पलायन करने के लिए मजबूर हैं, कुछ लोग वहीं अपने घरों में हैं। ऐसे में क्या कोई प्रशासन का नुमाइंदा इनकी खबर लेने के लिए नहीं पहुंच रहा है? आखिर इनका जनजीवन भी तो पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुका है। विनोद
जी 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 बिल्कुल, यहाँ खाली बातें की जा रही है अधिकारी के द्वारा। जब जिला अधिकारी महोदय से इस पर बात किया गया तो उन्होंने कहा जिले को हाई अलर्ट पर रखा गया है और नेपाल से जो हर साल तबाही का पानी छोड़ा जाता है, जो जिले को तबाही का मंजर दिखाता है, हजारों घर और गांव पानी की सैलाब में डूब जाते हैं, लेकिन वादे तो बहुत किए गए, हकीकत में देखने पर वहां कुछ भी नजर नहीं आ रहा है।
जी जी बिल्कुल, प्रशासन के द्वारा किए गए वादे पानी फेरते हुए ही नजर आ रहे हैं। इन तस्वीरों को देखने के बाद तो यही लगता है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो आपको बता दें, इस तरह से श्रावस्ती में लोगों का जनजीवन बेकार हो चला है, अस्त व्यस्त है, क्योंकि बाढ़ से लोगों की मुश्किल लगातार बढ़ती ही जा रही है।